उत्तराखंड के चार गाओं को सर्वश्रेष्ट परियतन ग्राम पुरुसकार के लिए चुना गया है केंद्रीय परियतन मंत्राले अंतर राश्ट्रिय परियतन दिवस के मौके पर 27 सितंबर को नई दिल्ली में आयोजित समारोह में इन गाओं को यह पुरुसकार देगा के लिए चुना गया है पिथोरागड के जिला परियतन अधिकारी कीर्ती चंद्र आर्या ने बताया कि भारत सरकार के स्वदेश दर्शन योजना के तहत गुंजी में कैलाश धाम का निर्मान किया जा रहा है कि बैस्स तुरिजम विलेज कमप्यटिशन दोज़र चॉविश के अंतरगत उत्राखंड को इस बार चार कुरूस कर मिले हैं एक आपका जखोल विलेज है एल्डविंच्र पुर्ज़र में मिला हुआ है शूपी विलेज को जो एकर टुरिज़र में मिला हुआ है हर्सी व वहाँ पर सवदेश दर्सन योजने के अंतरकत केलास धाम बनने जा रहा है। इसमें जो भी आस्ता अपने वुकात संभव परिटकों के लिए होनी है उसके लिए विक्सीत की जाएंगे और संभव तो जल्दी ही जो भी है विकासकारियों कर की जाएंगे। वहीं सरवश्रेष्ट परियतन ग्राम के पुरसकार के लिए चैनित होने से गाउवासी उत्साहित हैं। लोगों का कहना है कि इस पुरसकार के मिलने के बाद जहां एक और गुंजी में परियतन व्यवसाय को नए पंक लगेंगे वहीं गाउं के लोगों की आजीविका भी ब है किसी की बात है। पिथरगर जनपद नैसरगी रूप से प्राकर्टिक रूप से विभिन संपदाओं से भरा पड़ा है और ठीकिसी प्रकार गुंजी गाउं भी अपने आप में अबुद्पूरु है वो पूरे भारत वर्स में एक अनूथा गाउं है। हम पिथरगर ज चेत्र में वो गाउं अपने आप में लोगों को आकसित कर पाए। तो वहीं उत्तरकाशी जिले के जखोल गाउं को साहसिक पर्यटन और हर्शिल गाउं को वाइबरिंट विलेज की श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ पर्यटन ग्राम पुरुसकार के लिए चुना गया है। आर्थिक, सामाजिक, वपर्यावरणिय स्थिरता के प्रती, प्रती बध्धता को परखा जाता है। मैं धामी सरकार जी को और मान्या मोदी जी इसके इंसरकार को भी बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूं कि आप लोग ने हमारी और सुधिली है।